हेलो दोस्तों, कल रात को हुए वुमेन प्रीमियर लीग में आमने सामने थे दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात जायंट्स। और इस मुकाबले में कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर मज़ा ही आ गया। तो चलिए देखते हैं इसका हाईलाइट रिपोर्ट, वो भी सिर्फ़ दो मिनट में। टॉस हुआ तो सिक्का गिरा गुजरात जायंट्स के खाते में और गुजरात के कैप्टन बेथ मूनी ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। दिल्ली की ओर से बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली की कैप्टन मेग लेनिंग के साथ शेफाली वर्मा। पारी की शुरुआत उतना खास नहीं हुआ क्योंकि इनका पहला विकेट बीस रनों पर शेफाली वर्मा के रूप में बहुत जल्दी गिर गया। शेफाली ने नौ गेंद में तेरह रन बनाए थे। इनका दूसरा विकेट अंठावन रनों पर कैप्सी के रूप में गिरा, जिन्होंने सत्रह बॉल पर सत्ताईस रन बनाए थे। और तीसरा विकेट कैप्टन मेग लेनिंग के रूप में 105 रनों पर गिरा। इन्होंने इकतालीस गेंदों में छह चौके और एक छक्के की मदद से पचपन रनों की पारी खेली और मेघना की गेंद पर अपना विकेट खो बैठी। इनका चौथा विकेट 111 रनों पर जेमिमा के रूप में गिरा, जिन्होंने 10 गेंदों में सिर्फ़ सात रन ही बनाए थे। और पांचवा विकेट एक सौ अड़तीस रनों पर जोनासेन के रूप में गिरा। यहाँ से दिल्ली की विकेट थोड़ा जल्दी जल्दी गिरी, हालाँकि एनाबेल ने बीस रनों की पारी वो भी सिर्फ़ बारह गेंदों में खेली। इन सभी के बदौलत दिल्ली ने 20 ओवरों में आठ विकेट खोकर एक रनों का लक्ष्य गुजरात के सामने रखा। गुजरात की ओर से गेंदबाजी कर रही मेघना सिंह ने चार ओवरों में सैंतीस रन देकर चार विकेट लिए और गार्डनर ने भी दो विकेट तथा कंवर और कश्यप ने भी एक एक विकेट लिए। एक रनों के इस लक्ष्य का पीछा करने उतरे गुजरात जायंट्स की ओर से गुजरात के कैप्टन बेथ मूनी के साथ लारा और इनके पारी की शुरुआत ही विकेट से हुई। इनकी पहले विकेट ज़ीरो रन पर लारा के रूप में गिरा और दूसरा विकेट अट्ठाईस रनों पर कैप्टन बेथ मूनी के रूप में गिरा, जिन्होंने चौदह बॉल पर सिर्फ़ बारह रन ही बनाए। तीसरा विकेट चौंतीस रनों पर पाँचवें ओवर के पाँचवें बॉल पर लीच फ़ील्ड के रूप में गिरा। इन्होंने एक छक्के और दो चौकों की मदद से दस बॉल पर पंद्रह रन बनाए। चौथा विकेट वेदा कृष्णमूर्ति के रूप में तिरपन रनों पर आठवें विकेट के आखिरी बॉल पर गिरा। वेदा ने तेरह गेंदों में सिर्फ़ बारह रन बनाए। पांचवा विकेट ब्राइस के रूप में तिहत्तर रनों पर गिरा। इन्होंने भी छह गेंदों में सिर्फ़ तीन रन ही बनाए और छठवां विकेट 105 रनों पर गार्डनर के रूप में गिरा। हालाँकि इन्होंने थोड़ी अच्छी पारी खेली और इकतीस गेंदों में पाँच चौके और एक छक्के की मदद से चालीस रन बनाए। सातवां विकेट एक सौ तेरह रनों पर कांवर के रूप में और आठवां विकेट पठान के रूप में एक सौ तेईस रनों पर गिरा। हालाँकि मेघना और सयाली नाबाद रही। गुजरात ने इन सभी के बदौलत 20 ओवरों में आठ विकेट खोकर एक सौ अड़तीस रन ही बना पाई और दिल्ली ने इस मैच को 25 रनों से अपने नाम कर लिया। दिल्ली की ओर से गेंदबाजी कर रही जोनासेन और राधा ने तीन तीन विकेट लिए तथा रेड्डी और पांडे ने भी एक एक विकेट लिए। इस मुकाबले की प्लेयर ऑफ़ द मैच रही जोनासेन, जिन्होंने चार ओवरों में सिर्फ़ बाईस रन देकर तीन विकेट लिए और सात गेंदों में ग्यारह रन की पारी खेली। तो दोस्तों, ये रहा कल रात के मैच की समरी। अगर आपको टीम प्रिडिक्शन भी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करें। और हाँ, अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।